आज मैं आपको बताने वाला हूँ corel draw में इस वाली डायग्राम को कैसे बनाएं। तो बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं इस डायग्राम को साइड में कर लेता हूँ। इस डायग्राम में कहीं भी किसी भी टाइप की कोई डायमेंशन नहीं दी हुई है। जो भी मैं डायमेंशन दूंगा बस आपको रिलेट करना है एक आइडिया के पर्पज से, ठीक है। इसको बहुत ही ईजी वे में हम क्रिएट करेंगे और ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो मैं एफ सिक्स प्रेस करता हूँ, सिंपली एक बॉक्स ड्रॉ कर लेता हूँ। इस डायग्राम को इस बॉक्स के अंदर हम बनाएंगे, ठीक है। तो आप रिलेट करिएगा। तो सबसे पहले मैं इस वाले रेक्टेंगल को बना लेता हूँ, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, एफ सिक्स प्रेस करूँगा। सिंपली इस तरीके से मैंने एक object ड्रॉ कर दिया और यहाँ पे इसकी डायमेंशन दे देता हूँ। For example two point seven tab two, ठीक है। मैं एंटर प्रेस कर देता हूँ। तो इसको थोड़ा सा मैं नीचे की तरफ कर लेता हूँ। तो इस डायग्राम में हमारा ये वाला पार्ट हो गया, ठीक है। इसके बाद हम इस वाले ऑब्जेक्ट को बनाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या ट्रिक फॉलो करेंगे, ध्यान दीजिएगा, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आप अपनी भी कोई ट्रिक क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं कंट्रोल स्पेस प्रेस करके खाली जगह पे क्लिक करूंगा, वो इसलिए क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे हैं नज डिस्टेंस। ये नज डिस्टेंस अगर आपका यहाँ पे कोई भी वैल्यू दी हुई है तो यहाँ पे आप ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव कर लेंगे, ठीक है। तो शिफ्ट ऑल्ट की के साथ मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ और न्यूमेरिकल कीपैड पे मैं प्लस बटन को प्रेस करूंगा तो इस ऑब्जेक्ट की एक डुप्लीकेट कॉपी बन जाएगी। यहाँ पे आप ध्यान देना जो मैं आपको बताने वाला हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जो डिस्टेंस आप देख रहे हैं, हमें नहीं पता है यहाँ पे क्या डिस्टेंस है, इसके इसके बीच का क्या डिस्टेंस है, हमें कुछ नहीं पता, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे एक सिंपल ट्रिक फॉलो करेंगे। शिफ्ट की के साथ सात बार राइट साइड में आप ड्रैग करेंगे, उसके बाद शिफ्ट की के साथ ऊपर की तरफ सात बार ड्रैग करेंगे, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात, फिर ऊपर की तरफ एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो चारों तरफ से मैं इसे बंद कर देता हूँ, ठीक है। एफ फाइव की का यूज़ करूँगा, इस नोट से यहाँ तक, इस वाली नोट से यहाँ तक, और ठीक इसी तरीके से यहाँ, और उसके बाद तो आप देख रहे हैं कुछ इस तरीके का लुक आ रहा है। अब इसके बाद यहाँ पे आप ये जो फाइव एंगल देख रहे हैं इसको किस तरीके से क्रिएट करेंगे, और ये दोनों तरफ है, ठीक है। तो आप ध्यान देना, इसको बहुत ही सिंपल वे में हम क्रिएट करेंगे। शिफ्ट ऑल्ट की के साथ मैं इस वाले ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करता हूँ इस तरीके से और इसके सेंटर पर क्लिक करूँगा। यहाँ से इसे कंट्रोल की के साथ राइट साइड में ड्रैग करेंगे और राइट क्लिक की का यूज़ करेंगे तो इसकी डुप्लीकेट कॉपी बन जाएगी। तो अभी आप देख रहे हैं इसके बीच का डिस्टेंस इससे ज़्यादा है, ठीक है। इसके सिमिलर लाने के लिए हम क्या ट्रिक फॉलो करेंगे, कीबोर्ड पे कंट्रोल जे की का आप यूज़ करेंगे तो इस तरीके से आपके सामने एक विंडो ओपन होगी। तो यहाँ पे एडिट टैब में जाके कांस्टेंट एंगल बाय डिफॉल्ट किसी भी कोरल वर्जन में पंद्रह डिग्री होता है। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैंने दे दिया ट्वेल्व और मैं एंटर प्रेस कर देता हूँ।
इस वाले object को मैं डिलीट कर देता हूँ जो सेलेक्ट है। अगेन इस वाले ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करके इसके सेंटर पे मैंने क्लिक करा और कंट्रोल की के साथ इस तरीके से मैंने ड्रैग करा राइट साइड में और राइट क्लिक की का यूज़ करा तो इसकी डुप्लीकेट कॉपी बन जाएगी, ठीक है। अब ये जो फाई एंगल है इसको हम किस तरीके से क्रिएट करेंगे आप ध्यान दीजिएगा, और इसे हमें डॉटेड में भी कन्वर्ट करना है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ, तो आप ध्यान देना। सबसे पहले मैं एफ फाइव प्रेस करूँगा। ये जो ऑब्जेक्ट है ये मतलब कंप्लीट है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ से मैं आपको ड्रैग करके बताता हूँ, ये इस तरीके से, ठीक है। तो इसका भी हम यूज़ करेंगे, बाद में से हम डिलीट कर देंगे, ठीक है। तो मैं एफ फाइव की का यूज़ करता हूँ। इस वाली नोट से इस वाली नोट पे लाके छोड़ूंगा और वापस इसी नोट पे क्लिक करके, जैसे फॉर एग्जांपल अभी मैंने कंट्रोल प्रेस नहीं कराया तो ये लाइन किसी भी एंगल में जा रही है, तो हमें इस वाली लाइन के सिमिलर करना है इसे। तो आप क्या करेंगे, कंट्रोल की प्रेस करेंगे और थोड़ा पीछे की तरफ इस तरीके से आएंगे। तो आप ये देख रहे हैं, तो इस वाली नोट पे लाके मैं यहाँ छोड़ देता हूँ, ठीक है। अगेन एफ फाइव प्रेस करूँगा, इस वाली नोट से इस वाली नोट तक लाके छोड़ूंगा और वापस इसी नोट पे क्लिक करके कंट्रोल की के साथ इस तरीके से, यानी कि अगर आपने कंट्रोल छोड़ दिया तो ये किसी भी एंगल पे जाएगी। कंट्रोल की को आप प्रेस करके रखेंगे तो ये एक सटीक एंगल पे जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने फॉर एग्जांपल क्लिक करके छोड़ दिया, ठीक है। तो अभी आप क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, एफ फाइव प्रेस करूंगा, इस वाली नोट से यहाँ तक एक लाइन मैंने ड्रॉ करी, इसकी एक डुप्लीकेट कॉपी बनाई, राइट क्लिक की का यूज़ करा, एफ टेन की का यूज़ करा, इस तरीके से सेलेक्ट करके इस वाली नोट से यहाँ लाके छोड़ दिया। अभी एफ टेन हमारा एक्टिवेट है, इस पर क्लिक करूंगा। आप चाहें तो इस तरीके से पीछे की तरफ ला सकते हैं, ठीक है। दूसरी ट्रिक क्या है, मैं वापस से अंडू करता हूँ। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, ऊपर से तीसरे वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक करूंगा, यहाँ पे वर्चुअल सेगमेंट दिया हुआ है, तो यहाँ से इस तरीके से आप कट कर देंगे और यहाँ से इस तरीके से कट कर देंगे, तो अभी इस तरीके से शेप ले लेगा, ठीक है। इसके बाद एफ फाइव प्रेस करेंगे, यहाँ से इस वाली नोड पे लाके छोड़ देंगे आप, ठीक है। अब आपको करना क्या है, ध्यान देना, इस तरीके से आप सेलेक्ट करेंगे तो ये ऊपर का पार्ट सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको ड्रैग करके दिखा देता हूँ, ये जो है, ठीक है। इसके बाद शिफ्ट की के साथ ये वाले पार्ट को आप सेलेक्ट करेंगे, इसको आपको ड्रैग करके भी दिखा रहा हूँ साथ के साथ, ठीक है। इसके बाद इस वाली लाइन को आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो ये आप देख रहे हैं कुछ इस तरीके का रेस्पॉन्स आ रहा है। तो कंट्रोल एल की के साथ मैंने इसे कंबाइन कर दिया, ये क्योंकि अभी आपको आगे पता चल जाएगा। इस वाले पार्ट को मैं सेलेक्ट करके आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। इसका कोई रोल नहीं है तो इसे आप डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद इस वाली लाइन को और इस वाले पार्ट को सेलेक्ट करके मैं आपको ड्रैग करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, लाइन स्टाइल पे आप क्लिक करेंगे, नीचे की तरफ आप ड्रैग करेंगे, इस वाली स्टाइल पे आप क्लिक कर देंगे।
और बाकी के पार्ट को यानी कि आपने शिफ्ट की के साथ सेलेक्ट करेंगे तो देखो ये नहीं हो रहा है, शिफ्ट ऑल्ट की के साथ करेंगे तो इस तरीके से ये मल्टीपल ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे आप इसकी हेयरलाइन बढ़ा सकते हैं वन पॉइंट एट, मैं एंटर प्रेस कर देता हूँ, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये है तो शिफ्ट ऑल्ट की के साथ इसे, शिफ्ट ऑल्ट की के साथ इसे और इसे सेलेक्ट करके कीबोर्ड पे कंट्रोल are की का यूज करेंगे तो इसकी प्रॉपर्टीज इस पर भी अप्लाई हो जाएंगी, ठीक है। अब इसके बाद हम फाइव एंगल को बना लेते हैं, ठीक है। तो इसके लिए सिंपली आप ट्रिक फॉलो करेंगे एफ सेवन, यहाँ से मैंने इस तरीके से एक एंगल ड्रॉ करा, करीब मुझे इतना लेना है और यहाँ पे भी करीब करीब अंदाजे से इतना रखूंगा मैं, ठीक है। और यहाँ भी अंदाजे से करीब करीब आप इतना रखेंगे, ठीक है। तो मैं इसे फास्ट फॉरवर्ड करके आर्क में कन्वर्ट कर देता हूँ। तो इसकी फटाफट से मैं लेबलिंग कर देता हूँ। लेबलिंग करने के लिए एफ एट प्रेस करूँगा मैं और इसका फॉन्ट साइज ले लेता हूँ सोलह। इसे मैं बोल्ड करके इसकी लेबलिंग को फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ, तो आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो आप देख रहे हैं राइट वाली डायग्राम हमने क्रिएट की, लेफ्ट वाली एज it is है। इस डायग्राम ट्यूटोरियल से बस आपको एक आइडिया, एक पैटर्न लेना है कि इस तरह की डायग्राम को किस तरीके से क्रिएट करते हैं। आपको ये डायग्राम ट्यूटोरियल पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें और प्लीज इस चैनल को सपोर्ट करें। जय हिंद, वंदे मातरम।